नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर नरेश कुमार इंगले है। मैं एक मनोचिकित्सक, सेक्स रोग तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। बहुत बार हमें यह सवाल पूछा जाता है कि पढ़ाई में मन नहीं लगता है, मन विचलित हो जाता है। तो ऐसे में जो पढ़ाई में आपका जो ध्यान है वो कैसे केंद्रित करें, how to stay focus in studies, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। हम किताब खोल के पढ़ने के लिए तो बैठते हैं, कुछ देर तक पढ़ भी पाते हैं, लेकिन कुछ देर के बाद क्या होता है कि हमारा जो मन है ये विचलित हो जाता है और हम बाकी की बातें जो है, बाहर की बातें, उसके ऊपर सोचने लगते हैं। जैसे कि अगर घर में कुछ बन रहा है तो मम्मी क्या कर रही होंगी, या किसी की अगर तबीयत ख़राब है तो उनके बारे में हम सोचने लगते हैं। अगर आपके दोस्त बाहर खेल रहे होंगे तो उनके बारे में आप सोचने लगते हो। तो इस तरह की बहुत सारी बातें जो है ये हमें डिस्ट्रैक्ट करती है, हमें विचलित कर देती है। तो ऐसे इसमें पढ़ाई में आप किस तरह से ध्यान रखें और ये जो distractions है इनसे कैसे बचे, यह ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो बाब है कि जो बातें आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही है उसको कैसे कम करें, how to reduce the distractions. तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। समझो आप किताब खोल के बैठे हो, पढ़ाई कर रहे हो और कुछ देर के बाद आपके मन में कुछ ख्याल आते हैं, आप सपने देखने लगते हो और आप सपने में आप खो जाते हो और पढ़ाई से आप भटक जाते हो। तो ऐसे वक्त अगर ये इस तरह के जो विचार है ये आपके मन में अगर बार बार आते हैं तो आपको क्या करना है कि वो विचार जो है, एक पेन या पेंसिल आपको लेना है और वो लेके आपको वो पेपर पे लिखना है कि इस तरह के विचार मेरे मन में आ रहे हैं। उदाहरण के तौर पे अगर आपको खाने को लग के कुछ विचार अगर आपके मन में आते हैं, जैसे मम्मी ने कुछ बनाया और आप उसके ऊपर सोच रहे हो, तो वो विचार आपको पेपर के ऊपर लिखना है। अगर क्रिकेट मैच चल रही है और उसके बारे में अगर आप सोच रहे हो तो विचार आपको पेपर के ऊपर लिखना है। अगर आप कॉलेज में हो, किसी के साथ आप प्यार में हो और आपके उस व्यक्ति के बारे में अगर विचार आपके मन में आते हैं तो वो उस तरह के विचार आपको उस पेपर में आपको लिखना है। तो जब आप इस तरह के विचार पेपर पे लिखते हो और <clears throat> जब भी इस तरह के विचार फिर बार बार आपके मन में आते हैं तो आप पहले ही उस तरह के विचार जो रहते हैं उसको आप पहचान जाते हो कि यह विचार है जो मुझे विचलित कर रहे हैं, जो मुझे पढ़ाई से रोक रहे हैं।
तो उसके ऊपर कंट्रोल करना भी फिर आसान हो जाता है। अगर आपने पहचान लिया कि ये यह बातें हैं, यह मुझे विचलित कर रही है, जैसे कि आप पढ़ाई के लिए बैठे हो और स्टडी टेबल पे आपने मोबाइल रख दिया और मोबाइल फ़ोन पे जो भी नोटिफिकेशंस आ रहे हैं वह अगर आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, उससे अगर आप विचलित हो रहे हो, तो आपको क्या करना होगा? तो आपको जो आपका मोबाइल फ़ोन है उसको लेके दूसरे रूम में आपको रखना पड़ेगा या उसकी जो नोटिफिकेशंस है उसको आपको बंद करना पड़ेगा। तो इस तरह से जो भी बातें हमें डिस्ट्रैक्ट कर रही है, हमें विचलित कर रही है, उसको हमें कम करना होगा या उसको हमें दूर करना होगा। समझो आपको खाने के बारे में कुछ विचार आ रहे हैं तो आपको खुद को कुछ कमांड्स आपको देनी पड़ेंगी कि थोड़ी देर पहले ही मैंने खाना खाया है, अभी मैं कुछ देर के लिए मैं पढ़ूंगा, उसके बाद जो भी कुछ बना है वो मैं खा लूँगा। अगर आपको आपकी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के बारे में अगर कुछ विचार आ रहे हैं तो उसके ऊपर भी आप सोच सकते हो कि अभी ये विचार करने का टाइम नहीं है और इसके ऊपर मैं सोच के भी कुछ होने वाला नहीं है, तो अभी मुझे क्या करना चाहिए, तो मुझे अभी पढ़ाई करनी चाहिए, मेरा जो ध्यान है यह किताब में रहना चाहिए, पढ़ाई की तरफ रहना चाहिए। तो इस तरह से आप खुद को कुछ सजेशंस दे सकते हो और उस तरह से आप आपकी जो distractions है, जो मन आपका विचलित हो रहा है, उसको आप कम कर सकते हो। फिर दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है कि एक जुनून, एक पैशन तैयार करना। इसके लिए मुझे एक सवाल आपको पूछना है कि जब भी आप कोई आपका पसंदीदा गाना सुनते हो या कोई फिल्म आप देखते हो या आप खेलने जाते हो, तो क्या आप डिस्ट्रैक्ट होते हो? हम ऐसे वक्त डिस्ट्रैक्ट नहीं होते हैं, हम विचलित नहीं होते हैं। जब भी हम कोई पसंदीदा गाना सुनते हैं तो उसमें हम खो जाते हैं, खुद को हम भूल जाते हैं। ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब भी हम कोई गाना सुनते हैं या फिल्म देखते हैं या जो भी बात हमें बहुत ही पसंद है वो जब हम करते हैं तो उसमें हम खुद को भूल जाते हैं, खो जाते हैं उसमें। तो हमें उसी तरह का पैशन रखना पड़ेगा। अगर आपको स्टडी करना है तो आपको उस तरह का पैशन उसमें डालना पड़ेगा, उस तरह का जुनून आपको उसमें डालना पड़ेगा। आपको खुद को उस तरह की सलाह, उस तरह की कमांड्स आपको देनी पड़ेंगी कि मुझे क्यों पढ़ना है, मुझे पढ़ना है क्योंकि मुझे बड़ा होके डॉक्टर बनना है, मुझे इंजीनियर बनना है, या मुझे कलेक्टर बनना है, या कुछ तो भी मुझे अचीव करना है, तो इसलिए मुझे पढ़ना है। जब आपके मन में कुछ पैशन रहेगा, कुछ जुनून रहेगा, तो आप जो डिस्ट्रैक्शन है ये भूल जाओगे, आपका जो मन है यह विचलित होना यह कम हो जाएगा। तो एक पैशन, एक जुनून रहना यह ज़रूरी है। फिर तीसरी जो महत्वपूर्ण बाब है यह है कि हमें जो छोटी-छोटी अचीवमेंट्स है, जो उपलब्धियां है, उससे हमें खुश होना पड़ेगा। इसके लिए हमें यह समझना होगा कि हमारा जो माइंड है, जो मन है, यह एक मंकी की तरह है, बंदर की तरह है। यह थोड़ी-थोड़ी देर में यह डिस्ट्रैक्ट होते रहेगा, यह विचलित होते रहेगा। उदाहरण के तौर पे समझो आप पढ़ने के लिए बैठ गए और एक पाँच मिनट भी नहीं पढ़ पाए तो आपका मन विचलित हो जाएगा, दस मिनट भी नहीं पढ़ पाए तो आपका मन विचलित हो जाएगा। तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप पढ़ने को बैठ गए तो आप लगातार तीन या चार घंटे पढ़ पाए, तो ऐसा होने वाला नहीं है। समझो जितना भी आप पढ़ पाए, आधा घंटा पढ़ पाए या एक घंटा भी पढ़ पाए, तो उसके लिए आपको खुद को शाबाशी देना ज़रूरी है। बहुत बार जब हम पढ़ने बैठते हैं तो हमें लगता है कि मुझे आठ घंटे पढ़ना है, दस घंटे पढ़ना है, बारह घंटे पढ़ना है। और ऐसे वक्त आप क्या करते हो कि पढ़ने तो बैठते हो, लेकिन जब आप किताब लेके इतने लंबे समय के लिए बैठेंगे तो जो Productivity जो रहेंगी, जिस तरह से आपने सब कैच करना चाहिए, जो कंसंट्रेशन आपका रहना चाहिए, तो वह नहीं रहता, मन आपका भटक जाता है। तो हमें इस तरह से नहीं पढ़ना चाहिए। आपको क्या करना चाहिए कि समझो आपने एक घंटे के लिए पढ़ लिया तो एक एक घंटे के बाद आप थोड़ा ब्रेक ले सकते हो, एक दस मिनट का ब्रेक ले सकते हो। उस ब्रेक में आप टहल सकते हो या गाना सुनते सुन सकते हो या किचन में जाके कुछ तो भी बना सकते हो। तो इस तरह से ब्रेक लेने से क्या होता है कि आपको फिर तरोताज़ा महसूस होगा, एक एनर्जी आप में आ जाएंगी, फिर आप नए एनर्जी के साथ आप फिर पढ़ने को बैठ सकते हो। तो इस तरह से बार-बार हमें ब्रेक लेना ज़रूरी होता है। चौथी जो महत्वपूर्ण बात है कि आपका जो स्टडी है, जो अध्ययन है, उसका एक टाइम टेबल बनाना। आज से आपकी एग्ज़ाम को कितना टाइम है, कितने महीनों के बाद या कितने दिनों के बाद आपकी एग्ज़ाम है, वो हिसाब से आपको आपका टाइम टेबल बनाना पड़ेगा। एक रियलिस्टिक आपका टाइम टेबल रहना चाहिए कि जिसे आप अचीव कर सके, जिसमें ज़्यादा आपकी मतलब स्ट्रेस आपके ऊपर ना आए, यह ज़रूरी है। तो वो हिसाब से आपका टाइम टेबल रहना चाहिए।
और आपको फिर टाइम टेबल बनाने के बाद एक छोटे-छोटे गोल्स में उसको आपको डिवाइड करना पड़ेगा। समझो आपने फिजिक्स सब्जेक्ट है, उसमें अगर दस चैप्टर है और दस में से आपने एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया तो खुद को आपको एक रिवार्ड देना है कि चलो मैंने एक कंप्लीट कर लिया तो मैं कुछ रिवार्ड देता हूँ। जैसे चॉकलेट आप खुद को दे सकते हो, या फिर आप थोड़ा घूमने को जा सकते हो, या अगर कुछ बड़ा गोल आपने अचीव किया, या समझो पकड़ लीजिए कि आपने फिजिक्स के पांच चैप्टर कंप्लीट कर लिए, तो आप खुद को थोड़ा सा बड़ा रिवार्ड्स दे सकते हो कि जैसे मुझे मूवी देखने जाना है। तो इस तरह से खुद को हमें रिवार्ड्स भी देने हैं। तो उससे क्या होता है कि एक मोटिवेशन बढ़ता है और पढ़ते रहने की जो इच्छा है, जो कंसंट्रेशन है, ये भी फिर बढ़ते रहता है। फिर पांचवी जो महत्वपूर्ण बात है कि स्वस्थ भोजन करें। बहुत बार क्या होता है कि हमें ज़्यादातर जंक फूड या अनहेल्दी फूड्स या ज़्यादा स्वीट यह पसंद होती है, लेकिन इस तरह के जो फूड है यह हमें सुस्ती ज़्यादा लाती है। तो इस तरह के फूड जो है ये हमें अवॉइड करने चाहिए या कम रहने चाहिए। ज़्यादातर हमारा जो भोजन है यह एक कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स और हेल्दी फैट उसका एक मिक्सचर रहना चाहिए। एक संतुलित आहार रहना चाहिए जिसमें ग्रीन वेजिटेबल्स ज़्यादा होने चाहिए। उसके अलावा आप फ्रूट्स ले सकते हो, नट्स आप ले सकते हो। तो आपका जो भोजन है ये एक संतुलित भोजन रहना चाहिए। फिर पानी भी आपको अच्छे से पीना है, कम से कम तीन से चार लीटर आपने पानी पानी पीना चाहिए। जब आप पानी अच्छे से पीते हो तो उससे एक एनर्जी आपकी बनी रहती है। तो ये सब बातें हैं जो आपको करनी है। छठी जो महत्वपूर्ण बात है कि अच्छी नींद ले। जब आप अच्छे से नींद लेते हो तो आपका जो माइंड है यह फ्रेश रहता है, आप चौकस रहते हो और आपका जो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म जो मेमोरी है उसमें भी आपको सुधार नज़र आता है। बाकी जो भी आपने पढ़ा हुआ है उसको याद करना ये आपके लिए आसान हो जाता है। बहुत बार क्या होता है कि जो स्टूडेंट्स है ये क्या करते हैं कि यह एग्ज़ाम के दौरान या बाकी के भी टाइम पे तो ये अच्छे से नींद नहीं लेते हैं। जब आप अच्छे से नींद नहीं लेते हो तो आप दीर्घकालिक और आपकी जो अल्पकालिक मेमोरी है यह उतनी अच्छी नहीं रहती है और आपको याद करना, याद रखना, यह सब बातें भी आपको थोड़ा मुश्किल हो जाती है और जो आपका कंसंट्रेशन है यह भी आपका घट जाता है। तो इसलिए हमें अच्छी नींद लेना ज़रूरी होता है।
हर एक की जो नींद है यह अलग-अलग हो सकती है, जैसे किसी को सात घंटे या किसी को आठ घंटे भी नींद ज़रूरी होती है। लेकिन जो नींद आपको एकदम से फ्रेश करे, एक तरोताज़ा आपको करे, वो उस तरह की नींद आपकी होनी चाहिए। फिर वो छः घंटे हो या आठ घंटे हो या उससे थोड़ी ज़्यादा भी हो, लेकिन एक अच्छी नींद आपको लेना ज़रूरी है। कभी-कभी क्या कर सकते हैं आप कि बीच में आप थोड़ा-सा झपकी भी ले सकते हो, दिन में थोड़ा-सा पंद्रह बीस बीस मिनट या आधे घंटे के लिए एक या दो बार ऐसा झपकी भी आप ले सकते हो। सातवीं महत्वपूर्ण बाब है कि नियमित व्यायाम करें। व्यायाम आप पंद्रह से बीस मिनट या आधे घंटे तक आप कर सकते हो, या उसमें फिर स्ट्रेचिंग हो गया या योगा हो गया या टहलना हो गया, तो इस तरह से आप कर सकते हो। व्यायाम से क्या होता है कि एक नींद जो है उसमें भी आपके सुधार आता है। फिर आपका जो कंसंट्रेशन और मेमोरी जो है, जो आपकी एकाग्रता है, फिर जो आपका याद रखना है, इसमें भी आपको सुधार नज़र आता है। हमारी जो ऑक्सीजन लेवल है ये व्यायाम से बढ़ जाती है। हमारा जो शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य है उसमें भी नियमित व्यायाम से हमें सुधार दिखता है। तो नियमित व्यायाम करना यह ज़रूरी होता है। बहुत बार जो स्टूडेंट्स हैं उनको लगता है कि जब वो व्यायाम करेंगे तो उनका टाइम जो है ये वेस्ट जाएगा, वो टाइम की बर्बादी हो जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आप व्यायाम करते हो तो आप फिज़िकली और मेंटली दोनों तरह से आप स्वस्थ होते हो, फिट होते हो और आपका कंसंट्रेशन भी अच्छे से बढ़ता है। तो नियमित हमें व्यायाम करना चाहिए। यह हो गई पढ़ाई में ध्यान केंद्रित करने की सात युक्तियाँ। इसका आप अभ्यास करें और अपने जीवन को सफल बनाएं। और इसी तरह से नई नई जानकारियाँ लेकर हम आते रहेंगे। बस आपको इतना करना है कि हमारे जो वीडियोज़ है उसको लाइक करना है, हमारे चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है। धन्यवाद।